अभी हाल ही में भारत में कुछ लोकसभा सीटों पर उपचुनाव हुए और इन उपचुनाव के जो नतीजे रहे वे क्या संकेत देते हैं, यही बात हम इस एडिटोरियल में करने वाले हैं। Interim सिग्नल्स, Interim का मतलब हुआ टेम्परेरी, सिग्नल्स संकेत, यानी कि ये चुनाव के नतीजे जो हैं क्या अल्पकालिक संकेत देते हैं। The BJP is posing a seemingly insurmountable challenge. देखो, पॉज का मतलब होता है उपस्थित कर देना, खड़े कर देना, प्रस्तुत कर देना। तो बीज सीम का मतलब होता है प्रतीत होना। इनसरमाउंटेबल, इनसरमाउंटेबल का मतलब होता है जिस, जिसके ऊपर पार न पाई जा सके, यानी कि आप जिसको डिफीट ना कर सको, है ना, उसको कहेंगे इनसरमाउंटेबल चैलेंज। तो बीजेपी ने एक ऐसा चैलेंज खड़ा कर दिया है, एक ऐसी चुनौती प्रस्तुत की है बीजेपी ने जिसको कि पार पाना बहुत मुश्किल है, यानी कि इस चुनौती से टक्कर ले पाना बहुत मुश्किल है ना, ऐसा प्रतीत होता है। तो यहाँ पे पॉज का मतलब हुआ खड़े कर देना, उपस्थित कर देना। तो कुल मिला के बीजेपी ने एक ऐसी चुनौती उपस्थित कर दी है कि बीजेपी को डिफीट करना मुश्किल प्रतीत होता है। और किसके सामने ये चुनौती खड़ी की गई है? To a fragmented opposition. Fragmented का मतलब है जो खंड खंड में बटा हुआ है, जो बिल्कुल विभाजित है। टू अ फ्रेगमेंटेड ऑपोजिशन कि बटे हुए विपक्ष के सामने ये चुनौती प्रस्तुत की गई है। The outcomes, outcome का मतलब होता है नतीजे, परिणाम। इन थ्री लोकसभा कॉन्स्टिट्यूंसीज कि तीन लोकसभा क्षेत्र जो हैं, कि भाई ये जो तीन लोकसभा क्षेत्र हैं इनमें जो परिणाम आए हैं, one in Punjab and two in Uttar Pradesh. तो तीन सीट्स पर चुनाव हुए, एक तो है पंजाब की और दो है उत्तर प्रदेश की। मेक सिग्निफिकेंट पॉलिटिकल पॉइंट्स, तो ये जो नतीजे हैं, ये नतीजे जो हैं बहुत ही महत्वपूर्ण राजनीतिक पॉइंट्स को निर्मित करते हैं। कुल मिला के राजनीतिक दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। Unusual for such routine bypolls, कुल मिला के ये जो नतीजे हैं बड़े ही अनयूजुअल नज़र आते हैं, थोड़े से असाधारण नज़र आते हैं फॉर सच रूटीन बाईपोल्स। यानी कि हम देखते हैं कि उपचुनाव, बाईपोल्स का मतलब है उपचुनाव, या फिर ये जो मध्यावधि के जो चुनाव होते हैं ना, कि भाई इस तरह के जो रूटीनली उपचुनाव होते हैं उनमें इस तरह के नतीजे अनयूजुअल हमें देखने को मिलते हैं।
तो क्या हुआ इन चुनावों में? AAP faced a major setback. Setback का मतलब होता है एक तरीके से डिफीट होना, हार होना, झटका लगना इन पंजाब। तो आम आदमी पार्टी जो है, फेस का मतलब है सामना करना, a major setback in Punjab. तो आम आदमी पार्टी को पंजाब में बहुत ही ज़बरदस्त झटका लगा, हार का सामना करना पड़ा। क्यों? As it lost its bastion. Bastion का मतलब होता है गढ़, बोलते हैं ना ये मेरा गढ़ है, ये मेरा किला है। तो कुल मिला के ये जो क्षेत्र था जिस पर आम आदमी पार्टी चुनाव हारी है, संगरूर क्षेत्र, ये आम आदमी पार्टी का गढ़ था। तो कुल मिला के इस गढ़ को आम आदमी पार्टी ने खो दिया। Which was vacated by chief minister Bhagwant Mann. और ये जो क्षेत्र है, यानी कि ये जो संगरूर क्षेत्र है पंजाब में, इस सीट को खाली किया गया था चीफ मिनिस्टर भगवंत मान के द्वारा, who had won it in 2014 and 2019। तो ये जो संगरूर क्षेत्र है, तो इस लोकसभा सीट को भगवंत मान ने 2014 में भी जीता था और 2019 में भी जीता था। The party's assembly victory in Punjab was seen as validation of its national ambitions. The party's assembly victory in Punjab, कि आम आदमी पार्टी ने अभी हाल ही में पंजाब में जो विधानसभा चुनाव हुए थे उनमें जो जीत हासिल की थी उस जीत को देखा गया था, वाज सीन किस रूप में, एज वैलिडेशन। वैलिडेशन का मतलब है कि भाई आम आदमी पार्टी की पंजाब में जो जीत हुई थी उसने इस बात को काफ़ी हद तक वैध बना दिया था, काफ़ी हद तक इस बात को वैलिड बना दिया था कि भाई पार्टी जो है आगे अपनी राष्ट्रीय महत्वाकांक्षाओं को भी प्राप्त कर सकती है, यानी कि एक राष्ट्रीय पार्टी के रूप में उभर सकती है। बट लेकिन Sunday's setback must serve as a reality check. लेकिन रविवार को ये जो हार आम आदमी पार्टी को देखने को मिली पंजाब में, ये एक उदाहरण के रूप में प्रस्तुत कर होना चाहिए आम आदमी पार्टी के लिए एज अ रियलिटी चेक। कोई भी चीज़ अगर आपके लिए रियलिटी चेक का काम कर रही है, इसका मतलब है आपको उस मुद्दे को देखना पड़ेगा, उस मुद्दे पर आपको ध्यान देना पड़ेगा, है ना। सर्व का मतलब है इस काम आना, तो कुल मिला के इस काम आना, तो कुल मिला के ये जो ज़बरदस्त हार हुई है आम आदमी पार्टी की संगरूर लोकसभा सीट पर, तो इस हार के माध्यम से एक रियलिटी चेक आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए, यानी कि आम आदमी पार्टी को फिर से विचार करना होगा अपनी नीतियों पर।
If anything Aam Aadmi Party's performance in Punjab in the last three month, कि पिछले तीन महीनों में आम आदमी पार्टी के परफॉर्मेंस की अगर हम बात करें पंजाब में तो ये क्या, कैसा रहा है, क्या रहा है performance. Far from, far from का मतलब है कहीं दूर। Proving its capacity to be a national party, तो कुल मिला के तीन महीनों में जो प्रदर्शन किया है आम आदमी पार्टी ने, वह उसकी राष्ट्रीय पार्टी बनने की जो क्षमता है उससे तो बहुत दूर है। Has only raised several questions, कुल मिला के ये जो आम आदमी पार्टी का प्रदर्शन रहा है पिछले तीन महीनों में, हैज़ ओनली रेज्ड, रेज का मतलब है उठाना, सेवरल का मतलब है कई क्वेश्चंस, यानी कि ये जो तीन महीनों का कार्यकाल रहा है आम आदमी पार्टी का, इसने कई तरह के सवाल उठाए हैं। As it turn out, turn out का मतलब होता है साबित होना, है ना। एज इट टर्न आउट, जैसा कि हम देखते हैं, है ना, जैसा कि पता चला, जैसा कि साबित हुआ। As it turn out the opposition, कि अगर हम विपक्ष की बात करें, विपक्ष में कौन-कौन है? The Shiromani Akali Dal S A D, इसके अलावा एक और पार्टी है एस ए डी अमृतसर, इसके अलावा the Congress and the BJP. Punjab क्षेत्र की अगर हम बात करें तो ये जो पार्टीज हैं ये हैं विपक्ष। ऑल फाइटिंग सेपरेटली, और सारी की सारी जो पार्टी हैं बिल्कुल पृथक पृथक रूप से जो है लड़ रही हैं चुनाव। Made the point on the gap, तो इन सभी पार्टीज ने इस बात पर जोर दिया, यानी कि मुद्दा क्या बनाया इन विपक्ष की पार्टीज ने, on the gap between Aam Aadmi Party's promise and delivery, कि आम आदमी पार्टी ने जो वादे किए थे और उन वादों की कितनी डिलीवरी की गई, भाई जो वादे किए वो पूरे हुए या नहीं हुए, इसी पॉइंट को मुद्दा बनाया गया सारी की सारी विपक्षी पार्टीज के द्वारा। And between its claims and capacity, claim का मतलब हुआ दावा, कैपेसिटी का मतलब क्षमता। इसके अलावा इस बात को भी मुद्दा बनाया गया विपक्षी पार्टीज के द्वारा कि भाई आम आदमी पार्टी के जो दावे हैं और उनकी जो क्षमताएं हैं उनमें बहुत अंतर है। इन पंजाब, पंजाब में a state with its finances in a shambles, देखो शैम्बल्स में होने का मतलब है बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूजन की स्थिति में होना, कि भाई ऑर्गेनाइजेशन जो है ना वो बहुत ही ख़राब है, यानी कि कुल मिला के बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूजन की स्थिति में है मामला।
With its finances in a shambles, तो कुल मिला के वित्तीय दृष्टि से अगर हम बात करें पंजाब जो है तो वो बहुत ही अनऑर्गेनाइज्ड स्थिति में है। वित्तीय स्थिति से काफ़ी ज़्यादा हालत पंजाब की ख़राब है। And its bureaucracy and the police a law into themselves. इसके अलावा पंजाब की जो नौकरशाही है और वहाँ की जो पुलिस है वो अपने आप में स्वयं कानून है। The inexperienced band of activists that came to power, यानी the inexperienced band of activists, यहाँ आम आदमी पार्टी के लोगों के लिए कहा गया है कि पंजाब में ये जो लोग सत्ता में आए हैं ये राजनीति के क्षेत्र में इनको उतना ज़्यादा अनुभव नहीं है, तो ये जो गैर अनुभवी समूह है कार्यकर्ताओं का पंजाब में, दैट केम टू पावर, जो कि सत्ता में आया, is caught in a bind. देखो कॉट इन अ बाइंड, जब हम बोलते हैं ना in a bind, in a bind का मतलब होता है इन अ डिफ़िकल्ट सिचुएशन। तो कुल मिला के ये जो आम आदमी पार्टी के लोग हैं ये बहुत ही डिफ़िकल्ट सिचुएशन में फंस गए। Mister Mann who also faces the charge of being the charge of being remote controlled from Delhi by party chief Arvind Kejriwal. Mister Mann जो हैं उनके ऊपर इस चार्ज का मतलब होता है आरोप, उनके ऊपर इस बात ये आरोप भी है, यानी कि इस आरोप का सामना भी उनको पड़ रहा है, ऑफ बीइंग रिमोट कंट्रोल्ड, कि उन्हें कंट्रोल किया जा रहा है दिल्ली से आम आदमी पार्टी के चीफ अरविंद केजरीवाल के द्वारा। द विनर, ये जो पंजाब लोक लोकसभा सीट पर बाईपोल हुआ, इस पे जो विनर थे, कौन है winner? Simranjeet Singh Mann of the S A D Amritsar. तो विनर रहे सिमरनजीत सिंह मान, है ना, S A D Amritsar. Made Sangrur as significant as the loser did. तो ये जो विनर हैं, इन विनर ने संगरूर को उतना ही महत्वपूर्ण बना दिया जितना महत्वपूर्ण हारने वालों ने इस चुनाव को बनाया। He is a vociferous supporter. देखो वोसिफेरस सपोर्टर का मतलब हुआ, सपोर्टर का मतलब समर्थक, वोसिफेरस सपोर्टर का मतलब हुआ बहुत ही ज़बरदस्त समर्थक, बहुत ही प्रचंड समर्थक ऑफ खालिस्तान। तो ये जो सिमरनजीत सिंह मान है ये खालिस्तान के बहुत ही ज़बरदस्त समर्थक हैं। And an ardent follower of Bhindranwale. Ardent का मतलब भी यही होता है ना कि भाई बहुत ही आप किसी के बहुत ही ज़बरदस्त भक्त हो, है ना। And and ardent follower of Bhindranwale, और ये जो सिमरनजीत सिंह मान है ये भिंडरावाले के बहुत ही ज़बरदस्त फॉलोवर हैं।
Who spearheaded, अब ये भिंडरावाले कौन है? Who spearheaded, spearhead का मतलब होता है कि भाई नेतृत्व करना किसी चीज़ का, है ना। Who spearheaded the violent terrorist separatism of the nineteen eighties, कि 1980 में जो बहुत ही ज़्यादा हिंसक आतंकी अलगाववाद हमें देखने को मिला पंजाब में, उसका नेतृत्व किया था भिंडरावाले ने। His victory and the complete emaciation of the Congress, तो ये जो सिमरनजीत सिंह हैं उनकी वी, उनकी विक्ट्री, उनकी जीत and the complete emaciation of the Congress. Emaciation का मतलब है बहुत ही कमज़ोर, और कांग्रेस की स्थिति जो है वो बहुत ही कमज़ोर हो गई है ना, बहुत ही दुर्बल हो गई है कांग्रेस की स्थिति। The S A D and the BJP signals the dangerous crossroads Punjab is at. कुल मिला के कांग्रेस है, एस ए डी है, इसके अलावा बीजेपी है, इनकी स्थिति जो है बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो चुकी है पंजाब में। तो ये बताता है इस बात को, है ना, ये इस बात के सिग्नल है the dangerous crossroads Punjab is at, कि पंजाब कितनी, कितने खतरनाक चौराहे पे खड़ा है। क्रॉस रोड्स का मतलब होता है चौराहा। The dangerous crossroads Punjab is at, कि पंजाब कितने खतरनाक चौरस्ते पे खड़ा है। इन यूपी, तो ये तो हुआ पंजाब उपचुनाव की बात हुई। इसके अलावा in UP the BJP's victories in Rampur and Azamgarh, कि यूपी की अगर हम बात करें तो बीजेपी ने जीत दर्ज की रामपुर क्षेत्र और आजमगढ़ क्षेत्र में। तो ये जीत किस बात को प्रूव करती है? प्रूव द कंटिन्यूइंग पोटेंसी का मतलब है ताकत of the party in the heartland. Heartland का मतलब होता है मुख्य क्षेत्र। ये किसी भी देश का जो मुख्य क्षेत्र होता है ना, उसके लिए हम बोल देते हैं कि भाई ये देश का हार्टलैंड है, है ना, कि भाई सेंट्रल पार्ट होता है देश का कोई, है ना। तो कुल मिला के यूपी में बीजेपी ने रामपुर और आजमगढ़ क्षेत्र में जो जीत दर्ज की वो बताती है कि भाई लगातार बीजेपी की ताकत हार्टलैंड में बनी हुई है, यानी कि इस यूपी में बनी हुई है। Azamgarh was vacated by Sapa chief Akhilesh Yadav who chose to retain the assembly seat. तो कुल मिला के ये जो आजमगढ़ की सीट है ये सपा के जो चीफ हैं, समाजवादी पार्टी के चीफ अखिलेश यादव, उनके द्वारा ये सीट खाली की गई थी। अखिलेश यादव ने इस बात को चुना तो टू रिटेन का मतलब है कायम रखना, the assembly seat that he won while the party lost a second consecutive time. तो कुल मिला के ये जो अखिलेश यादव हैं, इन्होंने जो असेंबली सीट है उसको जो है कायम रखा। Who chose to retain the assembly seat that he won, है ना, यानी कि असेंबली सीट को तो अखिलेश यादव ने जीत लिया, लेकिन उनकी जो समाजवादी पार्टी जो है वो लगातार दूसरी बार जो है असेंबली चुनाव में हार गई। कंजिक्यूटिव का मतलब है लगातार। Rampur was vacated by senior party leader Azam Khan. और ये जो रामपुर चुनावी क्षेत्र है इसको खाली किया गया था पार्टी, समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता आजम खान के द्वारा। Who will retain his assembly seat. और ये जो आजम खान है ये क्या करेंगे, रिटेन का मतलब है कायम रखना, हिज असेंबली सीट, कि वह अपनी विधानसभा सीट पर कायम रखेंगे ना, अपनी विधानसभा सीट को जो है बरकरार रखेंगे। दैट, जब भी कोई वाक्य दैट से शुरू होता है तो उसका मतलब होता है यह बात की। सच स्ट्रॉन्ग होल्ड्स, स्ट्रॉन्ग होल्ड का मतलब है पकड़, कि भाई किस क्षेत्र पर आपकी कितनी स्ट्रॉन्ग पकड़ है। That such strongholds have slipped out, slip out का मतलब है फिसल जाना, ऑफ इट्स हैंड्स, यह बात कि ये जो दोनों की दोनों यानी कि रामपुर और आजमगढ़, आजमगढ़ क्षेत्र जो थे ये बहुत ही मजबूत पकड़ थे सपा के, और ये मजबूत पकड़ जो थे ये सपा के हाथ से फिसल गए। तो ये इस बात को दर्शाता है, ये फैक्ट, ये तथ्य इस बात को दर्शाता है। फर्दर, फर्दर का मतलब होता है आप कुछ और ऐड करना चाहते हो अपनी बात में। Is further proof that the Sapa's hopes of a return in UP may be unrealistic. ये एक बार फिर इस बात का प्रूफ है कि समाजवादी पार्टी की जो आशाएं हैं यूपी में दोबारा लौटने की, ये आशाएं अयथार्थवादी हो सकती हैं। And its style, character and personnel का मतलब है कर्मचारी, are unacceptable to large sections of the voters. और यूपी के उपचुनाव के नतीजे तो यही बताते हैं कि समाजवादी पार्टी के काम करने की जो स्टाइल है, पार्टी का जो चरित्र है, पार्टी के जो कर्मचारी हैं, वे यूपी के जो मतदाता हैं, है ना, यानी कि लार्ज सेक्शन की अगर हम बात करें कि भाई ज़्यादातर वर्गों की अगर हम बात करें तो ज़्यादातर वर्ग में जो भी मतदाता आते हैं, आते हैं उनको पार्टी की ये स्टाइल स्वीकार्य नहीं है। वाइल जबकि the US results, the UP results make the BJP's position unassailable. देखो अनअसेलेबल का मतलब है जिसके ऊपर अटैक ना किया जा सके, जिसके ऊपर हमला ना किया जा सके। तो यूपी के रिजल्ट्स ये बताते हैं कि अब बीजेपी की पोजीशन जो है वो बहुत ही ज़बरदस्त हो गई है, बहुत ही मजबूत हो गई है, इतनी मजबूत हो गई है कि उस पर अटैक नहीं किया जा सकता।
They also open new possibilities, लेकिन साथ ही साथ जो यूपी रिजल्ट्स हैं वे नई संभावनाएं खोलते हैं इन द ऑपोजिशन स्पेस, कि जो विपक्ष है यूपी में उसके लिए और नई संभावनाएं खुल जाती हैं। क्यों ऐसा? इसलिए as the Sapa's slide continues, कि समाजवादी पार्टी की स्लाइड जो है वो लगातार बनी हुई है, यानी कि समाजवादी पार्टी लगातार यूपी में अपनी पकड़ खोती जा रही है, तो अन्य यानी कि जो विपक्ष के लिए जो है एक नया स्पेस भी निर्मित हुआ है। In the Atmakur assembly segment का मतलब है हिस्सा, वर्ग, क्षेत्र, इन आंध्र प्रदेश, कि आंध्र प्रदेश में आत्माकुर असेंबली क्षेत्र की अगर हम बात करें, चीफ मिनिस्टर जगन मोहन रेड्डी, तो आंध्र प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं जगन मोहन रेड्डी, उनकी जो पार्टी है Y S R C P scored an impressive victory, तो वाई एस आर सी पी ने आत्माकुर असेंबली क्षेत्र में बहुत ही ज़बरदस्त जीत जो है हासिल की। इंप्रेसिव का मतलब है बहुत ही प्रभावी। While a victory each in Tripura and Jharkhand made the day for the Congress. देखो मेड द डे है ना, कोई भी चीज़ आपका डे बना दे, कोई भी चीज़ आपका डे बना दे, इसका मतलब है उस चीज़ ने आपको खुश कर दिया है ना, मतलब आपके लिए वो बहुत ही अच्छा रहा वो दिन। तो कुल मिला के कांग्रेस के लिए अच्छी बात रही कि त्रिपुरा और झारखंड जो सीट है वहाँ पर कांग्रेस को जीत मिली। The C P I M continued to sink in Tripura. देखो सिंक का एक नॉर्मल मतलब होता है डूबना, यानी कि डूबना मतलब एक तरीके से हार जाना है ना। The C P I M continued to sink in Tripura. Tripura में C P I M party जो है वो लगातार डूबती जा रही है। इट्स फॉर्मर स्ट्रॉन्ग होल्ड, यानी कि ये जो त्रिपुरा क्षेत्र है ये C P I M party का बहुत ही एक मजबूत पकड़ था ये क्षेत्र है ना। फॉर्मर का मतलब है पूर्व, स्ट्रॉन्ग होल्ड का मतलब एक ज़बरदस्त पकड़, यानी कि इस क्षेत्र पर C P I M party की बहुत ही ज़बरदस्त पकड़ थी, वो पकड़ खोती जा रही है। इन दिल्ली, दिल्ली की अगर हम बात करें, Aam Aadmi Party retained the Rajinder Nagar assembly seat, कि दिल्ली में आम आदमी पार्टी ने बरकरार रखा किस चीज़ को, राजेंद्र नगर असेंबली सीट, कि राजेंद्र नगर विधानसभा क्षेत्र जो है उस सीट पर आम आदमी पार्टी ने अपना वर्चस्व कायम रखा। बट लेकिन that is little solace, solace का मतलब होता है राहत, है ना, बोलते हैं ना कंफर्ट फॉर द पार्टी, लेकिन पार्टी के लिए ये एक बहुत ही छोटे राहत की बात है।
That lost its representation in the Lok Sabha entirely. क्यों? क्योंकि आम आदमी पार्टी जो है इसने लोकसभा में अपने प्रतिनिधित्व को पूरी तरीके से खो दिया। ओवरऑल कि अगर हम फाइनली बात करें द बाईपोल आउटकम्स, कि ये जो उपचुनाव के नतीजे हैं, अंडर स्कोर, अंडर स्कोर का मतलब होता है हाईलाइट करना, रेखांकित करना। द कंटिन्यूइंग डोमिनेंस का मतलब है प्रभुत्व, इन्फ्लुएंस, प्रभाव ऑफ द बीजेपी। कुल मिला के उपचुनाव के जो नतीजे हैं वे इस बात को रेखांकित करते हैं कि लगातार बीजेपी का इन्फ्लुएंस, लगातार बीजेपी का डोमिनेंस बना हुआ है। एंड और, और क्या दिखाते हैं ये उपचुनाव? And the continuing inability, continuing का मतलब है जारी है, लगातार बनी हुई है, क्या? इनएबिलिटी ऑफ द ऑपोजिशन, और विपक्ष जो है वह लगातार अयोग्य बना हुआ है। किस बात के संबंध में? To rise to the challenge. Rise का मतलब है उठना, कि लगातार विपक्ष जो है वह बीजेपी के द्वारा जो चुनौती प्रस्तुत की जा रही है उस चुनौती का सामना करने में अनेबल है, है ना। उसके पास ये एबिलिटी नहीं है विपक्ष के पास कि वो बीजेपी की चुनौती का सामना कर सके। तो ये चुनाव के नतीजे दर्शाते हैं।